आप सभी छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, फाइनली हम आप सभी कक्षा पाँचवीं के छात्रों के लिए प्रतिभा पर्व 2022 हिंदी, गणित, अंग्रेजी, पर्यावरण सभी विषयों का प्रतिभा पर्व पेपर लेकर आ चुके हैं। तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है, पूरी की पूरी वीडियो देखनी है और इन क्वेश्चन को पढ़ के ही पेपर देने जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप निर्देश पढ़ सकते हो, जो जो निर्देश हैं आपके सभी प्रश्न करना अनिवार्य होगा। अब सबसे पहले जब खंड आ है हिंदी, जो कि शायद आपका सत्रह तारीख का इसका पेपर है, सत्रह जनवरी को, है ना। तो उस हिंदी का पेपर हम देख लेते हैं। तो हिंदी का पेपर आप देख सकते हो। सबसे पहले सही विकल्प चुनकर लिखो। पहला क्वेश्चन जो है वो है जगदीश चंद्र बासु को पेड़ पौधों और जीव जंतुओं से लगाव था, तो गहरा लगाव था, ठीक है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका, बीमारी का इलाज करता है कौन करता है? चिकित्सक यानी कि डॉक्टर आपका बीमारी का इलाज करता है। तीसरा है सूर्य से हमें मिलती है, तो सूर्य से हमें सूर्य की किरण यानी कि रोशनी मिलती है। दिए गए मौखिक शब्दों की वर्तनी अशुद्ध है, उसके सामने शुद्ध वर्तनी लिखो। तो आपको मौखिक के सामने ऐसा डैश करना है और मौखिक सही लिखना है, तो आप कुछ स्टेप से मौखिक लिखोगे। देखो माँ में औ की लगा दीजिएगा, बाकी सब का सब वैसा ही रहेगा, ठीक है। थोड़ा एक सेकेंड, हाँ, माँ में औ की, बाकी सबका सब वही मौखिक हो जाएगा आपका। यहाँ पर औ की मात्रा लगा दीजिएगा। उसके बाद जो आपका अच्छा है, तो अच्छा आपके सामने डैश कर दीजिएगा और बर्तन शुद्ध करके लिखना, तो आप आ आधा चा और छा में आ की मात्रा लगा दीजिएगा, आपका बर्तनी शुद्ध हो जाएगी अच्छा की, ठीक है। इसके बाद आपका प्रश्न क्रमांक पाँच जो है अति लघु उत्तरीय प्रश्न में, वो है कल्लू को अपने सपने में क्या दिखाई दिया? तो कल्लू को सपने में चिट्ठी दिखाई दी थी, ठीक है ना। आपके पाठ का क्वेश्चन है, क्या दिखाया गया था कल्लू को सपने में? तो कल्लू के सपने में उसे इस टाइप से आप लिखिएगा, चिट्ठी, चिट्ठी दिखाई दी थी, ठीक है। इसके बाद जो आपका यहाँ पर दूसरा प्रश्न छात्रों देख सकते हो आप, वो है बंजारे ने बूढ़े आदमी को गड्ढे से कैसे बाहर निकाला? तो बंजारा जो था बूढ़े आदमी को क्या कहता है, दया आ गई थी, इसलिए उसने कैसे बाहर निकाला था? तो जहाँ तक इसका आंसर रस्सी से बाहर निकाला था, ठीक है। दया आ गई थी वो तो बात की बात है, लेकिन निकाला कैसे था, उसने कैसे पहुँचा है? तो रस्सी की सहायता से बाहर निकाला था, ठीक है। और सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से अनुस्वार और अनुनासिक छांट कर लिखो। तो अनुस्वार और अनुनासिक छांट कर लिखो, तो आपको ऐसे दो कॉलम बनाने होंगे इस क्वेश्चन के उत्तर पे। यहाँ पर आप क्या लिखोगे, अनुस्वार, ठीक है, और यहाँ पर आप लिखिएगा अनु, उसके बाद नासिक, ठीक है। फिर इतना लिखने के बाद यहाँ पर जैसे कि आपका आपका जो बिंदी है, रंग है और बंदर है, वो आपके अनुस्वार में आएगा और अनुनासिक में आपको लिखना है आँख, गांव और बस, ठीक है। तो क्या है, एक बार फिर से सुन लो। आपका जो बिंदी है, रंग है और ये जो बंदर है, ये आपका अनुस्वार में आएगा और जो दो बचे हैं आँख और गांव, ये आपके अनुनासिक में आएंगे, ठीक है। इसके बाद जो आपका प्रश्न क्रमांक आठ है वो है सर्वनाम किसे कहते हैं। तो सिंपली आपको बताना है सर्वनाम की परिभाषा। तो आपके सामने यहाँ पर शो हो रही होगी सर्वनाम की परिभाषा किसे कहते हैं। तो देखो छात्रों, जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है सर्वनाम कहलाते हैं। मतलब कि हम राम को राम न बोल के तुम्हें बोल सकते हैं। जैसे राम को पानी चाहिए तो उसे पानी चाहिए, उसे का मतलब भी राम ही हुआ यहाँ पर। तो उसे क्या, वह है, वे, ये संज्ञा के शब्द हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका प्रश्न क्रमांक नौ है, कोष्टक में दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला प्रश्न है, नानी ने खांस कर कला खालिस्तान किया। तो यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है, आपके पेपर पे आया हुआ है, यहाँ गला है, कला नहीं गला। गला खांस कर क्या करते हैं, साफ करते हैं, तो आपका साफ आ जाएगा। और राष्ट्रपिता किसे कहते हैं, तो महात्मा गांधी हमारे राष्ट्रपिता हैं। दसवां क्वेश्चन है, प्रदर्शनी के प्रवेश द्वार को सजाया को कैसे सजाया गया था। तो प्रदर्शनी के प्रवेश द्वार को कैसे सजाया गया था, आपके क्वेश्चन को प्रश्न का इस उत्तर आएगा कलात्मक तरीके से। ऐसा कलात्मक लिखिएगा, कलात्मक, उसके बाद आपको यहीं लिखना है तरीके से, ठीक है, कलात्मक तरीके से आपका सजाया गया था। इसके बाद आपका ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखो। तो चंद्रमा है, चंद्रमा का आपका पहला पर्यायवाची जो शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चांद, ठीक है, इस टाइप से आपको चांद लिख देना है। और दूसरा पर्यायवाची शब्द जो है इसका वो है आपका शशि, तो आपको कुछ इस टाइप से शशि भी लिख देना है। इसके बाद जो आपका दूसरा फूल है, तो फूल के दो पर्यायवाची शब्द, आपका पहला पर्यायवाची होगा पुष्प, हम फूल को पुष्प भी कहते हैं, क्या कहते हैं, पुष्प। उसके बाद दूसरा आपको लिखना है यहीं पर सुमन, क्या लिखोगे, सुमन। इसके बाद जो आपका तीसरा है वायु, तो वायु के दो पर्यायवाची शब्द आपके क्या होंगे, वायु का आपका पहला पर्यायवाची शब्द होगा पवन, हम इसे पवन भी कहते हैं वायु को, और साथ ही साथ हम वायु को हवा भी कहते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका बारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखो। पहला है पाहन, तो छात्रों जो पाहन है उसका अर्थ होता है सिंपली हमारा पत्थर। हाँ, हम पत्थर को ही क्या कहते हैं, पाहन कहते हैं। शीतल, शीतल हवा चल रही है, शीतल पानी पी लो, यानी कि ठंडी हवा चल रही, ठंडा पानी पी लो। शीतल का मतलब क्या होता है आपका, एक सेकेंड, आपका शीतल का मतलब इसका होता है ठंडा, इस टाइप से आपको लिखना है ठंडा। क्या होगा शीतल का मतलब? ठंडा। और वाणी का मतलब होता है आपकी आवाज़। आप कोयल की मधुर वाणी है, यानी कोयल की आवाज़ कैसी है? मधुर। ठीक है, तो ये है आपके अर्थ, पाहन का पत्थर, शीतल का ठंडा और वाणी का आवाज़। इसके बाद आपका तेरहवां क्वेश्चन है, सही जोड़ी का मिलान करो। बरगद, बरगद क्या है? बरगद हमारा पेड़ है। कौआ क्या है? कौआ हमारा पक्षी है। हाथी क्या है? जानवर है। और केला क्या है? हमारा फल है। इसके बाद जो प्रश्न क्रमांक चौदह है, यहाँ पर आप देख सकते हो, चौदह में हमसे पूछा गया है चित्र देखकर उत्तर लिखो। इसका मतलब ये चित्र जो है इसे देखकर आपको इसके बारे में कुछ लिखना है, इसमें क्या बताया गया वो लिखना है। तो मैं आपको बोलता हूँ, आप उसी हिसाब से इसमें लिखोगे। चित्र में क्या हो रहा है आप लिखोगे, जैसे कि यहाँ इस चित्र में हम दो बच्चे बा उनकी माँ दीपावली का त्यौहार बना रही हैं, क्योंकि यहाँ पर देखो दिए जल रहे हैं, ये पटाखे फोड़ रहे हैं, ये फुलझड़ी जला रही है, मिठाई बांट रही है। समझ में क्या आ रहा है कि दीपावली का त्यौहार हो रहा है। तो आपको इस टाइप से लिखना है, सुन लीजिए ध्यान से। यहाँ इस चित्र में दो बच्चे व उनकी माँ दीपावली का त्यौहार बना रही हैं और आसपास के घरों में दिए जल रहे हैं, बच्चे पटाखे फोड़ रहे हैं एवं उनकी माँ हाथों में मिठाई लिए हुए है। आपको इस टाइप से अपने मन से लिख देना है। इसके बाद आपका पंद्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित गद्यांश कहानी पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो हम गद्यांश को पढ़ते हैं। गद्यांश क्या है? एक समय की बात है, कंचनपुर नामक नगर में एक व्यक्ति अपने परिवार के साथ सुखपूर्वक रहता था। उस व्यक्ति का नाम मदन सिंह था। एक दिन वह अपने परिवार के साथ दूसरे नगर से किसी कार्यक्रम में शामिल होने जा रहा था। गर्मी के दिन थे। मदन की बेटी को बहुत तेज प्यास लग रही थी। उसने पिताजी से कहा, मुझे पानी पीना है। मदन सिंह ने सभी को छायादार वृक्ष के नीचे बिठाया और पानी की तलाश में चल पड़ा। तो मदन सिंह कहाँ रहते थे, आपका पहला प्रश्न है। तो यहाँ पर देख सकते हो, कंचनपुर नामक नगर में एक व्यक्ति अपने परिवार के साथ सुखपूर्वक रहता था और ये व्यक्ति था मदन सिंह। तो उत्तर में क्या लिखोगे, मदन सिंह कहाँ की जगह लिख दीजिएगा मदनपुर। कहाँ की जगह पे आपको लिखना है कंचनपुर। यहाँ पर लिखा है ना आपका कंचनपुर। तो मदन सिंह कंचनपुर पर रहता था। बेटी ने पिताजी से क्या कहा, तो उसने यहाँ पर लिखना है बेटी, उसने पिताजी से कहा मुझे पानी पीना है। ये आपका दूसरा उत्तर हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक। तीसरा है, मदन सिंह ने सभी साथियों को कहाँ बैठाया, तो मदन सिंह ने सभी को छायादार वृक्ष के नीचे बैठाया और पानी की तलाश में चल पड़ा। ये आपका तीसरा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम हिंदी का पोर्शन हमारा ख़त्म हो चुका। अब हिंदी का पेपर हमारा इतना ही है। खंड बा में गणित का पेपर देख लेते हैं, जो कि आपका अगली तारीख को शायद अठारह या उन्नीस को इसका भी पेपर है आपका यहाँ जनवरी पे। तो इसका उत्तर देख लेते हैं प्रश्न के साथ।
पहला है बहुविकल्पीय प्रश्न, निम्न पैटर्न को समझकर आगे की संख्या होगी। पहला क्या है 104, दूसरा 106, तीसरा 108। तो 104 में हम दो बढ़ाते हैं तो 106, 106 में दो बढ़ाए तो 108। अब 108 में भी हमको दो बढ़ाना है तो 110 हो जाएगा, 109 110, तो आपका उत्तर क्या आएगा इसमें 110, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो है 110, 120, 130, 10 10 का प्लस हो रहा है, यहाँ भी 10 बढ़ा, यहाँ 10 बढ़ा, यहाँ भी 10 बढ़ा, तो अब जो अगला नंबर आएगा उसमें 10 बढ़ जाएगा, यानी कि 140 आएगा आपका, ठीक है। दो प्रश्न है, नीचे लिखी संख्याओं में इकाई बदहाई की संख्या लिखिए। तो ये हमारी इकाई, ये दहाई, और कुछ और आगे होता है जैसे कि यहाँ पर पाँच होता वो सैकड़ा हो जाता, बट दो ही है तो ये इकाई ये दहाई, इकाई क्या हुई छः और यहाँ इकाई हुई तीन, ठीक है। इसके बाद सैंतालीस, सैंतालीस में आपकी इकाई सात और दहाई है चार। इसके बाद छठवा तीसरा क्वेश्चन है, छोटी संख्या पर घेरा बनाइए। तो नब्बे सत्रह, नब्बे सात कौन छोटी है? सात छोटी है ना, सात बहुत छोटी है नब्बे से, तो सात में हमको घेरा यानी गोला बनाना है। सड़सठ है एक सौ दो, सड़सठ छोटी है, सड़सठ पर घेरा लगा दो। सतासी अठहत्तर कौन छोटा है? अठहत्तर, अठहत्तर पर गोला लगा दो कुछ इस टाइप से। फिर है पाँच सौ सड़सठ या पाँच सौ छिहत्तर, तो पाँच सौ छिहत्तर छोटा है तो आपको पाँच सौ सड़सठ पर गोला लगा देना है। इसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पैंतीस का गुणा कितने से करें तीन सौ पचास आ जाए, तो हम पैंतीस का गुणा दस से करेंगे तो तीन सौ पचास आ जाएगा, तो आपको दस लगना है यहाँ पर। पंद्रह गुणे बीस, तो यहाँ पर आपका पंद्रह गुणे बीस करने पर तीन सौ आएगा कि पंद्रह दूनी तीस। अठारह गुणे जीरो, तो किसी का भी जीरो से आप गुणा करोगे तो कितना आएगा जीरो, तो आपको जीरो उत्तर लगा देना है। नौ गुणित खालिस्तान अठारह, तो नौ गुणित दो करोगे तो आपको अठारह आएगा, तो यहाँ पर दो लगा देना है, तो ये आपकी क्या हो जाएंगे उत्तर। पांचवा क्वेश्चन है, सही जोड़ी बनाइए। तो देखो यहाँ पर दो चार छः आठ दस बारह, बारह हैं तो बारह से हम मैच कर देंगे सेवफल को। ये हैं दो चार छः आठ, तो इसको हम आठ से मैच कर देंगे। आठ कहाँ है हमारा, यहाँ। ये हैं दो चार छः से छः से मैच कर देंगे। ये हैं एक दो तीन, इसे तीन, तीन से मैच कर देंगे। ये आपका उत्तर हो गया। इस प्रकार से दूसरा क्वेश्चन भी आता है, इसमें चार होता तो हम इसे चार से मैच कर देते, ठीक है। इसके बाद छठवां क्वेश्चन है जोड़ना, तो आपको जोड़ना है तो मिलीलीटर के नीचे आपको सिंपली मिलीलीटर लिख देना है, ठीक है। छोटे लाइन में लिखते हैं मी धन मी डॉट ली, फिर जीरो का जीरो, पाँच पाँच दस की भी जीरो, सात जीरो एक, यहाँ हाथ कलाई आ गई आपकी, सात दो नौ और एक दस, तो यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर एक, पाँच तीन आठ और एक नौ, नौ दशमलव तो मिलीलीटर नहीं, आपके यहाँ पर मिलीलीटर हट जाएगा क्योंकि यहाँ पर दशमलव पे आ चुका है। हमारा हो जाएगा कुल ये नौ लीटर आप लिख सकते हो, या फिर नौ लीटर कितने, जीरो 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 मिलीलीटर, ठीक है, ये आपको लिख देना है उत्तर पे। घटाइए में आपका क्या जाएगा, घटाइए में आप जैसे घटाओगे ना तो इसका उत्तर आएगा आपका चार, यहाँ पर बचेगा चार, आठ सात पाँच चार लीटर और आठ सात पाँच मिली लीटर, क्योंकि देखो पाँच में जीरो गया पाँच बचा, दो से पाँच नहीं जाएगा, सत्रह में से पाँच जाएगा, सॉरी बारह में से पाँच जाएगा, बचेगा सात आपका। फिर तीन में से चार नहीं जाएगा, हम यहाँ से एक लेंगे तो यहाँ पर जाएगा चौदह, चौदह में से चार जाएगा कितने बचेगा आपका आठ, यहाँ पर हासिल लाई जाएगी। फिर आपके सात में से दो जाएंगे जितना ही बचेगा इतना आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके आंसर हो चुके हैं। इसके बाद हम आठवां क्वेश्चन देखते हैं, गुणा कीजिए। तो गुणा में आपको करना क्या है, चौबीस गुणित पाँच, तो पाँच चौके बीस की जीरो और हासिल लाई दो, पाँच दूनी दस, यानी कि एक सौ बीस आपका आ जाएगा चौबीस पंचे। नौवां क्वेश्चन है सोलह के चार से भाग दीजिए तो चार चौके सोलह आपका चार उत्तर आ जाएगा। दसवां क्वेश्चन है पैटर्न आगे बढ़ाओ तो पचास साठ सत्तर तो पाँच सौ अस्सी, नौ सात पाँच, नौ में से दो घटाया सात, सात में से दो घटाया पाँच, अब पाँच में से दो घटाओ तो दो सौ तीन। इसके बाद आपका ग्यारहवां जो क्वेश्चन है वो है कौन सा पहाड़ा नीचे झुकेगा, भारी या कम चित्र देखकर सही का निशान लगाइए। तो देखो जो भारी होता है वो नीचे झुकता है, जो हल्का होता है वो ऊपर जाता है। जैसे कि रुई हल्की होती है तो ऊपर जाती है, और हम देखें किसी पानी से भरी बॉटल तो वह भारी होती है तो वो नीचे रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखो 200 प्लस 500 700 हुआ आपका, 700 ग्राम, और यहाँ पर 500 और 700 1200 ग्राम हुआ। तो कौन सा नीचे आएगा, भारी वाला। भारी कौन सा है ये, तो कौन सा पहाड़ा नीचे आएगा, दो नंबर का पहाड़ा 1200 ग्राम वाला नीचे आएगा। इसमें आपको टिक कर देना सही का। बार बार भिन्न है, इस भिन्न का नाम लिखना है आपको। तो ये जो भिन्न पहला ये एक से ही दो होगा, क्योंकि आपका एक भरा है दो खंड में, यहाँ पर आपका एक भरा है चार खंड में, तो यहाँ पर आपका आएगा एक बटे चार, ठीक है। अगर मान लो दो भरा होता तो आपका उत्तर क्या आता है, दो बटे चार। इस टाइप से आपको उत्तर लिखना है। तेरहवा क्वेश्चन है इन आकृतियों के नाम लिखो। पहली आकृति है तो इसको नाम आपको लिखना है। पहली आकृति का क्या लिखोगे, पहली आकृति आपकी वर्ग है, ठीक है। दूसरी आकृति जो है ये आपकी आयत है। तीसरी आकृति ये जो है ये आपकी क्या है, त्रिभुज है। एक सेकेंड हम अच्छे से लिख देते हैं। तीसरी आकृति आपकी इस टाइप से लिखना, त्रिभुज है। और ये जो है आपका लास्ट, ये आपका वृत्त होता है, जिसे आप गोला भी कहते हो, ठीक है। चौदहवें क्वेश्चन घड़ी देखकर समय लिखो। तो यहाँ पर आपका बारह तीस समय आपको लिख देना है। इसके बाद है एक साल में कितने दिन होते हैं, तो एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, आपको लिखना है तीन सौ पैंसठ दिन। और एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं, आपको सात दिन लिख देना है। ठीक है, ये आपका उत्तर हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन नहीं है यहाँ पर, आपको सीधे आपका अंग्रेजी का पेपर आ जाएगा फिर। ठीक है, अंग्रेजी का पेपर देख लेते हैं आपका, जो कि अगली तारीख को होगा। एक ही दिन आपके पेपर नहीं होंगे, अलग अलग तारीख को आपके पेपर हैं, बट हमने सब पेपर आपको इकट्ठे दिखा दिए, तो अच्छे से देख लेना क्योंकि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माडल पेपर है ये। अधिकांश क्वेश्चन आपको इन्हीं पेपर से देखने को मिलेंगे। अंग्रेजी का क्वेश्चन देखें, पहला क्वेश्चन है आपका answer the dash question in one word. ठीक है, answer dash question in one word. पहला है which fruit do you like, मतलब आपको कौन सा फल पसंद है, तो कोई भी लिख दीजिएगा जो आपको पसंद हो। मान लो आपको आम पसंद है यानी कि मैंगो, तो आपको लिख देना है मैंगो, यानी कि एम ए एन जी ओ। ठीक है, ये आपका क्या हो गया, मैंगो। दूसरा है आपका best game do you like, आपको कौन सा खेल पसंद है, तो आप कोई भी लिख सकते हो जो आपको पसंद हो। हम क्रिकेट लिख देते हैं क्योंकि क्रिकेट ज़्यादा बच्चों को पसंद होता है। क्रिकेट मतलब कि आपका बैट बॉल। ठीक है, इसके बाद आपका जो है छठवा तीसरा which colour do you like, तो आप कोई भी लिख दो, जैसे मुझे सफ़ेद पसंद है तो आप वाइट लिख देता हूँ मैं, आपको जो पसंद है आप वो लिख दीजिएगा। Which vegetable do you like, मान लो आपको टमाटर टमाटर पसंद है आप टमाटर लिख दीजिएगा, या जो भी आपको पसंद है आप वो लिख दीजिएगा। ठीक है, नेम मैच द कॉलम है सेकेंड नेम ऑफ मंथ, तो जनवरी है आपका फर्स्ट, मार्च है आपका कौन सा, मार्च कौन सा है आपको, मार्च है थर्ड, दिसंबर है लास्ट एंड मई है fifth. Fill in the blank using the clue words, तो आपका ब्रिज कोर्स का क्वेश्चन है। ठीक है, इसमें जो आपने एक चित्र देखा होगा, एक आंटी जो है वो स्वेटर बुन रही होती है, एक दादी, और फिर बिल्ली आती है उनकी जो स्वेटर वाली बॉल होती है खिसकाती है, वही वाला है। तो once grandma mother was knitting a sweater, यानी कि स्वेटर बुन रही थी। She fill in the blank for a while, तो fell asleep for a while, थोड़ी देर सो गई थी वो। फिर a cat come by and saw grandma's, इसके बाद यहीं पर आपका सी है a cat come by and saw grandma's fill in the blank, तो ग्रैंडमास यहाँ पर आपका आ जाएगा वॉल। ठीक है, ग्रैंडमास बॉल ये जो है ना आपका ये वाला, ये आ जाएगा आपका थर्ड पे। फिर she started fill in the blank with it, तो she started playing with it मतलब वो उसके साथ बॉल के साथ खेलने लगी। ठीक है, प्रश्न क्रमांक चार है आपका read the passage. India is the land of festival, Diwali is one of them, we celebrate in it in the month of Kartik. मतलब कि India is the land of festival, India त्योहारों का क्या कहते हैं, इंडिया त्योहारों की धरती है। ठीक है, त्योहारों का स्थान है। Deepawali is one of them, और उन त्योहारों में से एक दीपावली भी है। We celebrate it in the month of Kartik, हम इसे कार्तिक माह में मनाते हैं। The goddess Lakshmi is worshipped in this day, हम इस दिन माता भगवान क्या कहते हैं, माता कहते हैं, ठीक है, माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं, ठीक है। We decorate our house with earthen lamps and electric bulbs, हम इस दिन अपने घर को सजाते हैं लैंपों से, दियों से, या फिर आप कह सकते हो विद्युत बल्ब से, ठीक है। Everyone puts one of puts on new clothes, इस दिन सभी लोग नए कपड़े पहनते हैं। We eat sweets and let off fireworks, हम इस दिन पटाखे फोड़ते हैं, मिठाई खाते हैं। Everyone enjoy this festival of lights and happiness, हर कोई इस लाइट और हर दिन हर कोई इस रोशनी और हंसमुख त्यौहार को अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, खुशी वाले त्यौहार को अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं। Fill in the blank India is the land of, तो यहाँ पर हमने देखा ऊपर ही है first line, India is the land of festival, क्या जाएगा यहाँ पर आपको फेस्टिवल लिख देना है आपको। फिर है बी ईट स्वीट्स, ठीक है, बी ईट स्वीट्स। इसके बाद आपका वी है match the columns, goddess, goddess Lakshmi है, लैंड ऑफ फेस्टिवल इंडिया है, डेकोरेट हम करते हैं हाउस को एंड ईट करते हैं स्वीट को। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके अगले क्वेश्चन आएंगे आपके खंड यानी पर्यावरण से, खंड दा जो कि आपका अगले दिन पेपर होगा पर्यावरण का। पहला क्वेश्चन है सही विकल्प में इनमें से किसके कान बाहर दिखाई नहीं देते? तो बतख के कान हमें नॉर्मली दिखाई नहीं देते हैं, घोड़ा, बिल्ली, शेर के कान दिखाई देते हैं। मधुबनी डिज़ाइन किस राज्य की है? तो ये बिहार की डिज़ाइन है। मकान बनाने वाले को क्या कहते हैं? तो कारीगर जो होता है वो मकान बनाता है, दर्जी हमारे कपड़े सिलता है, डॉक्टर हमारी दवाई करता है, बढ़ई हमारे बर्तन बनाता है, ठीक है। दूसरा है नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। झुंड में रहने वाले दो पशुओं के नाम। तो झुंड में रहने वाले दो पशुओं के नाम, पहला कुत्ता है, ठीक है, कुत्ता आपने सुना होगा, झुंड में कुत्ते आते हैं, मतलब कुत्ते झुंड में रहते हैं। और जो आपका सेकेंड पॉइंट होगा यहीं पर, फर्स्ट पॉइंट के बाद सेकेंड पॉइंट, तो आपको सेकेंड पॉइंट में सिंपली आंसर के लिखना है। सेकेंड पॉइंट में आपके जो आंसर हो जाएगा आ, क्या होगी, ठीक है, जो बकरी होती है वो भी आपकी झुंड पे चलती हैं, तो आपको बकरी लगा देना सेकेंड आंसर। संयुक्त परिवार किसे कहते हैं? तो आपको लिखना है ऐसे परिवार जिसमें घर के सभी सदस्य एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, संयुक्त परिवार कहते हैं। किसे? ऐसे परि, परिवार जिसमें घर के सभी सदस्य एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, संयुक्त परिवार कहते हैं। पानी के दो स्रोत के नाम लिखिए, तो पहला हो जाएगा आपका तालाब, ठीक है, और दूसरा हो जाएगा आपका क्या, कुआं।
या फिर आप हैंड पंप भी लिख सकते हो, ठीक है, बहुत सारे हैं, तालाब, कुआं, नदी, झरना। तीसरा है बादल में दिए गए शब्दों का सही जगह पर उपयोग कीजिए। तो आपका बादल है, ये तीन शब्द हैं। घड़ी में क्या हुआ है, घड़ी में समय हो जाएगा। साला में आपके घर की दूरी है तो किलोमीटर में होती है दूरी। और दो खालिस्तान की दूरी मास्क है ज़रूरी, दो गज की दूरी मास्क है ज़रूरी। जोड़ी मिलान कीजिए, जल की रानी, जल की रानी मछली है, सामान ढोने वाला गधा होता है, सबसे सुंदर मोर होता है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है आपका, दिए गए चित्र को देखकर तीन वाक्य लिखिए। तो आपका पहला वाक्य हो जाएगा, इस चित्र में एक मेला भरा हुआ है। क्या लिखोगे आप? लिखिएगा, इस चित्र में एक मेला भरा हुआ है। इस चित्र में मेला, मेला क्या है, भरा हुआ है। फिर दूसरा वाक्य लिखिएगा, मेले में बहुत सारी दुकान लगी हुई हैं। मेले में बहुत सारी दुकान लगी हैं, बहुत सारी क्या है, दुकान लगी हुई हैं, ठीक है। और तीसरा वाक्य लिख दीजिएगा, बहुत सारे व्यक्ति या बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे मेले में सामान खरीद रहे हैं, या फिर बहुत सारे बच्चे मेले में क्या हैं, खड़े हैं, या लिख दीजिएगा झूले झूला झूल रहे हैं। इस टाइप से आपको तीन वाक्य लिख दीजिएगा, आपका आंसर हो जाएगा कंप्लीट। तो छात्रों आज टाइप आपके पेपर आएंगे, क्योंकि ये माडल पेपर है, इस टाइप से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। आपको वीडियो को सिंपली लाइक कर देना है, लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, वीडियो को शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thanks for watching छात्रों।